Hello friends, मेरे पास ये 90 गैलन का cichlid tank है, इसमें मेरे पास 27 fishes हैं। इनको मैं अभी feed डालने लगा था, इसलिए मैंने थोड़ी सी वीडियो बनाने के बारे में प्लान किया। तो feed के बारे में थोड़ी सी बात करते हैं कि मैं कौन सी feed डालता हूँ और कैसे डालता हूँ। Near about two years three years हो गए ऑलमोस्ट मेरे पास ये fishes हैं। और यहाँ पे मेरे पास ये फीड्स हैं जो मैं इनको डाल रहा हूँ। ये imported feeds हैं जो कि जिनमें ऑप्टिमम, ये भी ऑप्टिमम है, ये भी कोई, ये मे भी लोकल ब्रांड है और ये imported है एक्वा मास्टर, ये लोकल feed है, ये भी लोकल feed है। It means कि मेरे पास ये थ्री ब्रांडेड हैं imported और थ्री लोकल हैं। ये भी इनके साथ हम रखते हैं यहाँ पे ऐसे। इसके रीजन ये है कि मैं इनको यूज टू fishes को रखता हूँ। इन केस अगर मुझे ये imported feed नहीं मिलती और मुझे लोकल ही डालनी पड़ती है तो मेरी fishes फिर उनको कोई डिजीज ना हो या उनको कोई स्टोमिक का प्रॉब्लम ना हो, वो यूज टू हो। इसलिए मैं तीन imported और ये तीन लोकल इनको मिक्स करता हूँ। एक बॉक्स में मैंने ये मिक्स किया हुआ है। और ये जो है imported वाली, इनमें से ये वाली और ये लोकल जो है, इनके अगर हम दाने देखें तो ये बड़े हैं ज़रा साइज में। ये स्मॉल साइज है, अगर मैं लाइट भी ऑन कर लूँ, ये ये स्मॉल साइज है, इसका ये साइज बिग है। जो big size है उनको मैंने थोड़ा सा क्रश किया हुआ है ताकि जो मेरे पास एक दो स्मॉल fishes हैं उनके माउथ में स्टक ना हो जाए। और जो एक दो मेरे पास ये रेनबो शार्क भी हैं, वो ये बिग वाला जो दाना होगा वो ये नहीं खा सकेंगी, इसलिए मैं इनको थोड़ी सी क्रश करके देता हूँ ताकि इनको भी मिल जाए। जैसे ये मेरे पास स्मॉल fishes भी हैं, ये वाली भी स्मॉल है अभी, ये रेनबो है एक स्मॉल, तो इनके लिए अगर मैं क्रश करूंगा तो थोड़ी सी इनको मिल जाएगी। सारी मैं बिल्कुल क्रश नहीं करता, पाउडर फॉर्म में उसको लिटिल बिट क्रश करता हूँ, उसमें मिक्स होती है। ये देखें अगर हम यहाँ पे इसमें मिक्स है, बड़ी भी है छोटी भी है, ताकि इक्वली सबको मिल जाए। अब ये वो स्पून है जो मैंने हिट एंड ट्रायल करके एडजस्ट किया हुआ है, जो ये थ्री मिनट्स में मैक्सिमम थ्री मिनट का टाइम है, टू मिनट में भी फिनिश कर दें तो अच्छी बात है। अगर ये थ्री मिनट तक फिनिश नहीं करती तो आपने रिमेनिंग feed निकालनी है बाहर टैंक से, अदरवाइज वो ammonia जनरेट करेगी और फिर डेंजरस होगा, ammonia स्पाइक आ सकती है और कोई नई डिजीज स्टार्ट हो सकती है। तो अब हम इनको feed डालते हैं। उसके लिए मैं यहाँ पे सबसे पहले ये जो मेरा कवर लगा हुआ है इसको मैं ओपन करता हूँ। ये इस तरह मैं कवर को ओपन कर लेता हूँ और सबसे पहले मैं यहाँ पे वे मेकर को ऑफ करूंगा, क्योंकि अगर मैंने वे मेकर ऑफ नहीं किया तो feed जो है सारी सम फिल्टर में चली जाएगी। ये वे मेकर ऑफ हो जाएगा, ये वाटर में जो मूवमेंट है वो स्टॉप हो गई है। और फिर मैं ये एयर बार भी ऑफ कर दूंगा।
ये, और अब ये मेरी फिशेस का feed time है, इसलिए ये बिल्कुल रेडी है यहाँ पे feed खाने के लिए, इसलिए ये ऊपर आ रही हैं। तो अब मैं ये feed जो मेजर्ड है मेरे पास ऑलरेडी, ये इक्वल मैं करता हूँ, ये हाफ टी स्पून है जो मैं इनको डालता हूँ। ये मैक्सिमम टू मिनट में या हर थ्री मिनट से पहले ये फिनिश कर देंगी। हिट एंड ट्रायल करके अब मेरा कोई भी फ्रेंड अगर feed डालता है तो वो पहले से एडजस्ट कर लें तो बेस्ट रहता है। अब मैंने ये मेयर की हुई है जो मुझे पता है इन्होंने टू मिनट में फिनिश कर देनी है, तो मैं यही इनको डालता हूँ। हाफ टी स्पून मैंने ये मेयर किया हुआ है। अब हम देखें ये बिल्कुल रेडी है सब feed खाने के लिए। अगर मैं यहाँ पे लेके आऊँगा तो सब इस तरफ आ रही हैं feed के साथ ही, और अगर इस साइड लेके आएंगे तो इस साइड आ जाएंगी। तो अब ये डालते हैं, ये मैंने डाल दिया। और अब अगर हम डाउन साइड से देखें, ये इन्होंने खाना स्टार्ट कर दिया। अब जो मैंने थोड़ी सी जो क्रश की हुई थी वो डाउन साइड आ गई है। वो ये मेरी रेनबो शार्क जो है ये स्मॉल वाली ये खा रही है, ये स्मॉल पीसेस, और ये दूसरी जो है ये वाली भी खा रही है कुछ। It means कि इस रेनबो शार्क और ये जो स्मॉल सिकलेट है ये वन इंच या वन पॉइंट फाइव इंच की में भी हों या टू इंच की भी हैं, और मैक्सिमम जो बड़ी है वो फाइव सिक्स इंच की है ये वाली। तो इस स्मॉल को भी ईच वैरायटी जो मेरे पास है, इंपोर्टेड वाली भी और लोकल वाली भी, सब मिल रही हैं। और ये अच्छी क्वालिटी वाली जो feed है ये इंपोर्टेड जो होती है उसमें हाई प्रोटीन होती है, वो भी मिल रही है इसको, और जो लोकल है वो भी मिल रही है। और मेरे ख्याल से अभी वन मिनट हुआ होगा टाइम और ऑलमोस्ट feed इन्होंने फिनिश कर दी है। और साथ ये भी मैं बताऊं कि मैं भी किसी दिन कोई Fish feed नहीं खाए, अगर कोई Fish feed नहीं खाती तो उसमें टेंशन की बात नहीं है, ये प्लस माइनस होता रहता है फिशेज में। अगर वन टाइम नहीं खाती तो आप सेकंड टाइम उसको डालेंगे तो वो खा लेगी। तो मैं इनको टू टाइम्स डालता हूँ, morning में और इवनिंग या night में। This time अभी night टाइम है, ऑलमोस्ट नाइन पी एम है अभी टाइम, और दोनों टाइम ये टू मिनट्स या टाइम है, टू मिनट्स में या मैक्सिमम थ्री मिनट में ये फिनिश कर देती हैं। अभी इन्होंने फिनिश कर दी है, मेरे ख्याल अभी वन मिनट भी नहीं हुआ होगा या वन मिनट हो गया मे बी। तो अब मैं यहाँ पे वे मेकर ऑन कर दूंगा। ये मेकर मैंने ऑन कर दिया अप साइड वाला, ये वाटर की मूवमेंट स्टार्ट हो गया टॉप पे, और ये एक डाउन वे मेकर है, ये भी ऑन हो गया है। इसमें अगर कोई वेस्ट है तो इधर निकल जाएगा। और साथ ही मैं अब एयर की बार भी ऑन कर दूंगा, ये एयर भी ऑन हो गई है। ये टू थ्री पार्टिकल्स रह गए मे बी, ये इसने लास्ट भी फिनिश कर दिया। ओके, होप करता हूँ ये वीडियो किसी दोस्त की कोई हेल्प करेगी। Thanks for watching, take care, bye bye.